Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. जैसा कि आपको पता है कि हमने TET एग्जामिनेशन के लिए रिवीजन शुरू कर दिया हुआ है, तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज पढ़ेंगे और उसके ऊपर जो क्वेश्चन है आपको एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये जो फार्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप रफ कॉपी या नोटबुक निकाल लीजिए जिसमें आप इसको लिख सकते हैं, या मेरे वीडियो का टाइम टाइम पर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आइए तो शुरू करते हैं। जैसा कि हमें पता है कि ये तो बहुत ही आसान फार्मूला है, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, और ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है, ए माइनस बी का whole square is equal to A square plus B square minus two A B. जो ये फार्मूला है यह यूज़ किया जाता है। हमें पता है हमारा दूसरा फार्मूला है A square minus B square, इसको हम लिख सकते हैं A plus B into A minus B के रूप में। और ए प्लस बी की जो क्यूब होती है इसका जो फार्मूला होता है वह होता है ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A square B plus three B square A. ये फार्मूला जो है आपको याद होने चाहिए। अब हमारा जो अगला फार्मूला है, अगला फार्मूला है ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब। ध्यान दीजिएगा इस फार्मूले में जब प्लस हो तो शुरू में प्लस करना है, A plus B into A square minus A B plus B square. इस तरीके से जो है यह फार्मूला लिखा जाता है। और अगला फार्मूला है ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब। जब यह फार्मूला होगा तो शुरू में माइनस है तो माइनस यहाँ पे करना है, A minus B into A square plus A B plus B square. यह फार्मूला जो है आपको याद होने चाहिए। और जो हमारा अगला फार्मूला है, अगला फार्मूला है ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस सी की क्यूब। इस फार्मूले को हम कैसे लिख सकते हैं, A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A into plus three time A B C. यह जो फार्मूला जो है यह आपको याद होने चाहिए। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको अपनी कॉपी में जो है नोट डाउन कर लीजिए। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बताइए इन फ्रैक्शन में से कौन सी फ्रैक्शन सबसे बड़ी है और कौन सी फ्रैक्शन सबसे छोटी है। मैं आपको एक रूल बताऊंगा और वह रूल जो है हर क्वेश्चन पे हर जगह जो है फ्रैक्शन में अप्लाई हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। कैसे आपको चेक करना है। मान लीजिए ये हमारी फ्रैक्शन दी गई है, आपको इनके बीच का जो है डिफरेंस देखना है कि इनके बीच में कितना डिफरेंस है। तो यहाँ पर कितना डिफरेंस है, फोर का। यहाँ पर सिक्सटीन से नाइनटीन का कितना है, थ्री का। इलेवन से एट तक कितना डिफरेंस है, सेवन का। और ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सिक्स तक कितने का डिफरेंस है, थ्री का जो है डिफरेंस है। तो डिफरेंस कितना आया, यहाँ पर आया फोर, यहाँ पर आया थ्री, यहाँ पर आया सेवन और यहाँ पर कितना आया थ्री। सबसे पहले जो आपको गिवन फ्रैक्शन होगी उनके बीच का जो डिफरेंस देखना है। अब आपने देखना है कि जो आपको डिफरेंस है उसने, उससे आपको जो डिफरेंस दिया गया है इससे आपने जो है इसका जो न्यूमरेटर है उसको क्या करना है, डिवाइड करना है। जैसे थर्टीन अपॉन फोर, यहाँ पे सिक्सटीन अपॉन थ्री, यहाँ पे इलेवन ओवर सेवन और यहाँ पे ट्वेंटी थ्री ओवर थ्री। इसका जो न्यूमरेटर है उसको आपने जो डिफरेंस आया हुआ है उससे क्या करना है, उससे करना है डिवाइड। और जो आपके पास वैल्यू आ जाएंगी, मान लो इसके पास जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी जिसकी वो सबसे बड़ी फ्रैक्शन होगी, जिसकी सबसे छोटी वैल्यू होगी वो सबसे छोटी फ्रैक्शन होगी। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में। Thirteen upon four, four three jar twelve, point लगा जीरो, फोर टू जार टेन, समथिंग कुछ ऐसी आएगी। इसका sixteen over three, sixteen over three की फाइव थ्री जार फिफ्टीन, फाइव तो सीधा ही आगे आगे जितना मर्जी हो तो आप इतना यहाँ तक चेक कर लीजिए। और इलेवन ओवर सेवन है, सेवन वन जार seven point seven eleven eight nine ten eleven four zero और फोर्टी हुआ, सेवन फाइव जार थर्टी फाइव, one point five के अप्रोक्सीमेट आएगा। और ट्वेंटी थ्री ओवर जो थ्री है यहाँ पे कितना आएगा, थ्री सेवन जार ट्वेंटी वन होता है तो सेवन के आसपास है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो सबसे बड़ी वैल्यू आ रही है वो आ रही है सेवन, तो यह जो है हमारी बिगेस्ट फ्रैक्शन होगी, बिगेस्ट फ्रैक्शन होगी। और ये किसकी वैल्यू है, ये है इसकी ट्वेंटी थ्री ओवर ट्वेंटी सिक्स की, तो यह हमारी सबसे बड़ी फ्रैक्शन होगी। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो है हमारी सिक्सटीन ओवर नाइनटीन होगी और जो सबसे छोटी है यह हमारी स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन होगी। और यह रूल हर क्वेश्चन पे अप्लाई होता है, आप जिस मर्जी फ्रैक्शन के क्वेश्चन हो यह रूल आपने हर जगह क्या है अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने इनका डिफरेंस निकालना है और फिर न्यूमरेटर को डिवाइड करना है। जो वैल्यू सबसे बड़ी आएगी वो फ्रैक्शन सबसे बड़ी होगी, जो वैल्यू सबसे छोटी आएगी वो वैल्यू सबसे, वो फ्रैक्शन सबसे क्या होगी, छोटी होगी। I hope आपको यह क्वेश्चन जो है समझ आ गया होगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम से भी एग्जाम में काफ़ी बार जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए मैं उसको बहुत ही शॉर्ट तरीके से आपको बताता हूँ कि वो क्वेश्चन आपको कैसे सॉल्व करना है। मान लीजिए हमारे पास एफ एक्स कुछ पॉलिनोमियल दिया गया है, ये डिवाइड किए कर रहा है, ये डिवाइड हो रहा है किससे, divided by x minus a के से है, जो यह क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। तो हमारे पास रिमाइंडर कितना बचेगा, एग्जाम में इस तरीके का जो क्वेश्चन है वो पूछा जाता है। तो हमारे पास जो रिमाइंडर होगा वो होगा एफ ऑफ ए। वहां पर आपने जो है डिवाइड करने नहीं लगना है, आपने direct f of a put करना है, तो अब आपके पास जो है रिमाइंडर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। एफ ऑफ एक्स जो है हमारे पास है टू एक्स की फोर माइनस थ्री एक्स की cube plus two x square minus nine. इसको डिवाइड करना है किससे, Divided by x minus two से जो है इसको डिवाइड करना है। तो आपको हमें बताना है कि इसका रिमाइंडर क्या बचेगा। एक तो उसका लॉन्ग मेथड है कि आप इसको डिवाइड करने लगो, उससे जो है बहुत टाइम लगेगा। तो हमारी रिमाइंडर थ्योरम क्या कहती है कि जो उसका रिमाइंडर होगा वह होगा f of two x minus two है, तो एफ ऑफ टू जो है इसका क्या होगा, रिमाइंडर होगा। अगर एफ ऑफ टू हमें पता है रिमाइंडर है तो यहाँ पर हमने पुट कर देना है two into two raise to power four minus three into two raise to power cube plus two into two raise to power square minus nine which is equal to two two ज़ार फोर टू ज़ार एट टू ज़ार सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू माइनस टू टू ज़ार फोर टू ज़ार एट थ्री ज़ार twenty four plus two two ज़ार फोर टू ज़ार eight minus nine which is equal to twenty forty minus thirty t which is equal to seven. Seven जो क्या है इसका रिमाइंडर आ जाएगा। तो इस तरीके से जो है आपने इसको सॉल्व करना है। अगर मान लीजिए हमारे पास दिया गया होगा कि अगर it is divided by x plus a, x plus a है तो रिमाइंडर जो होगा एफ ऑफ माइनस ए होगा, एफ ऑफ माइनस ए होगा। इस तरीके के क्वेश्चन भी जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपने इसको डिवाइड करने नहीं लग जाना है, आपने डायरेक्ट जैसे एक्स माइनस टू है तो एफ ऑफ टू होगा इसका जो राइट आंसर है, और अगर एक्स प्लस ए होगा तो एफ ऑफ माइनस ए होगा, और उसको डायरेक्ट यहाँ पर पुट करना है तो आपका जो है रिमाइंडर आ जाएगा। कई बार एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कि डिवाइड कोई नंबर आपको दे दिया जाएगा, उनको रेशो किसमें फाइव इस टू थ्री में मान लो, इस रेशो में जो है आपको डिवाइड करना है। तो बताइए कि किस मतलब इस रेशो में जब डिवाइड करेंगे तो नंबर क्या होगा। तो सिंपल है, आपने क्या करना है, जब हमसे अगर फाइव वाला पोर्शन हमने निकालना है तो सिंपल करना है, फाइव हंड्रेड उसको पाँच से मल्टीप्लाई करना है डिवाइडेड बाय फाइव प्लस थ्री, यह आ जाएगा five is to three, five hundred multiply by three divided by five plus three. तो यह हुआ कि फाइव हंड्रेड को हमने फाइव इज टू थ्री में क्या किया, डिवाइड कर दिया, तो कितना आ जाएगा twenty five hundred divided by eight comma fifteen hundred divided by eight. इन दोनों को डिवाइड करना है और जो वैल्यू आएगी वह वैल्यू होगी फाइव हंड्रेड को इस रेशो में डिवाइड करने के बाद। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। क्वेश्चन को बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है तो आप वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हैं। अब कुछ फार्मूलाज पढ़ते हैं प्रॉफिट और लॉस के ऊपर, क्योंकि इससे भी जनरली एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। अगर मान लीजिए हमसे लॉस परसेंट पूछी गई हो, लॉस परसेंटेज पूछी गई हो, तो आपका क्या फार्मूला होगा, जितना आपके पास लॉस आया होगा लॉस ओवर डिवाइड करेंगे कॉस्ट प्राइस से, क्योंकि कॉस्ट प्राइस के ऊपर ही आपको लॉस पड़ा होगा और उसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, हंड्रेड से करेंगे। सिमिलरली गेन होगा तो गेन आपको gain divided by cost price into hundred जो है वो क्या होगा हमारा गेन परसेंटेज होगी। जैसे लिख लेता हूं मैं, आप भी इसे नोट डाउन कर लीजिए। प्रॉफिट परसेंटेज है मान ले, तो हमारे पास कितना गेन हुआ है, हमें कितना प्रॉफिट हुआ है, डिवाइड करना है किससे, कॉस्ट प्राइस से, और मल्टीप्लाई किससे करना है, हंड्रेड से करना है, तो हमारे पास जो है लॉस और प्रॉफिट परसेंटेज भी आ जाएगी। मैं आपको जनरल से फार्मूले वो वाले नहीं बता रहा जिसमें कि प्रॉफिट और लॉस कैसे निकाला जाता है, वो आपको आ जाता होगा। मैं आपको लॉस परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज जो थोड़े टिपिकल्स होते हैं उन्हीं को करवा रहा हूँ। इसके बाद हमारे आगे आता है simple interest. Simple simple interest का जो फार्मूला होता है वो होता है P into R into T divided by hundred. जहाँ पर P क्या है, P वहाँ पर प्रिंसिपल है, R यहाँ पर रेट है और T क्या है यहाँ पर टाइम है और डिवाइडेड बाय हंड्रेड है। जब इससे अमाउंट निकाला जाता है तो अमाउंट कैसे निकाला जाएगा, अमाउंट निकाला जाएगा प्रिंसिपल में जो क्या है सिंपल इंटरेस्ट को हमने क्या कर देना है, ऐड कर देना है। और प्रिंसिपल क्या होता है, प्रिंसिपल हमारे पास जो गिवन अमाउंट होता है, जो हमें पैसे दिए गए होते हैं, उसमें जो हमने क्या है सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेना और उसके बाद उसको जो क्या है ऐड कर लेना है। और जब कंपाउंडेड एनुअली होता है यानी कंपाउंड इंटरेस्ट की बात आती है तो अमाउंट का जो फार्मूला होता है, या इसको याद कर लीजिएगा, अमाउंट का जो फार्मूला होता है वो होता है P into one plus R over hundred की पावर एन, जहाँ पर एन क्या है, एन है हमारे पास यहाँ पर टाइम। इसको आप टी से भी डिनोट कर सकते हैं, इसको आप एन से भी डिनोट कर सकते हैं। तो यह है अमाउंट का फार्मूला। और जब कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा तो कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा जो हमारा अमाउंट निकला होगा, amount minus principal, amount minus principal जो हमारे पास गिवन पैसा होगा उसको माइनस कर देना है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कंपाउंड इंटरेस्ट आ जाएगा। अब मान लीजिए हमारे पास टाइम इस तरीके से दिया गया हो, टाइम दिया गया हो हमारे पास जैसे इस तरीके का जो है हमारे पास टाइम दिया गया हो, तो अपने अमाउंट का जो फार्मूला है उसे नोट कर लीजिएगा। अमाउंट का जो फार्मूला होता है तो क्या होता है, अमाउंट होता है P into one plus R over hundred के पावर टी, ये टाइम होगा और यह टी कितना होगा, यह टी होगा ये दो वाला हमारा टी कितना होगा, दो into one plus R over hundred multiply this value जो दूसरी वैल्यू बच गई हमारे पास वन ओवर टू। तो यह जो है तब हमारे पास जो क्या है अमाउंट का जो है फार्मूला हो जाएगा। आप इसे ध्यान से देखिए, जब हमारे पास टाइम इस तरीके से दिया गया हो तो अमाउंट का फार्मूला जो है यह होता है, इससे डायरेक्ट आंसर निकल जाता है P into one plus R over hundred के पावर टी, टी जो होगा शुरू वाला टाइम होगा, into one plus R over hundred into multiply by जो यहाँ पर जो है बाकी का जो टाइम होगा बचा हुआ वो लिखा जाता है। तो I hope आपको यह फार्मूला जो है याद हो गए होंगे, आपने नोट डाउन कर लिए होंगे, या तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।